आज मैं घर में Mughlai mutton बनाने जा रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले आप मटन में थोड़ी सी हल्दी डाल दें और उसके बाद Kazu का पेस्ट डाल दें, क्योंकि Kazu के पेस्ट और थोड़ी सी हल्दी में हम इसे मैरिनेट होने के लिए छोड़ेंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। आप आपके पास अगर टाइम है तो आप एक घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं, नहीं तो कम से कम आधे घंटे आप इसे मैरिनेट होने के लिए फ्रीज में ज़रूर रख दें। तो थोड़ी सी हल्दी और Kazu डालने के, Kazu का पेस्ट डालने के बाद आप इसे अच्छी तरीके से मिलाएं। हाँ, लेकिन मटन को आप अच्छी तरीके से धो लें, उसके बाद ये सब करें। मैंने पहले से ही मटन को धो के रखा हुआ था और क्योंकि बाहर में तो बड़ा बहुत खाया हुआ है, लेकिन हर बार बाहर में खाना उतना कुछ होता नहीं है, तेल मसाला बहुत ज़्यादा रहता है। तो मैं आज घर में बहुत कम तेल मसाले में इसे बनाने जा रही हूँ। आप भी ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि उतना तेल मसाला गर्मी के मौसम में नहीं खा सकते लोग, तो मैं कम तेल मसाले में ट्राई कर रही हूँ। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसमें मैरिनेट होने के लिए जब आप इसमें चीज़ें मिलाते हैं तो आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें, ऐसा ना हो कि Kazu का पेस्ट नीचे रख जाए और मटन ऊपर रह जाए। तो सारे मटन के पीस में अच्छी तरीके से मिल जाए, ताकि मैरिनेट होने के बाद इसका जो टेस्ट होता है बहुत ही लाजवाब होता है। इसीलिए हम लोग इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रखते हैं और तब तक हम मसाला तैयार करते हैं। मसाला तैयार करने में मैंने यहाँ वन के जी मटन के हिसाब से सारा जो भी मसाला लिया है वो लिया है। घर में मैंने मेज़रमेंट नहीं किया हुआ है, तो आप भी उसी हिसाब से ले लें। तो मैंने यहाँ पे सिक्स पीस मीडियम साइज़ का प्याज लिया हुआ था, दो टमाटर लिए हैं और थोड़े से दो आपके गुच्छा मैंने लहसुन का लिया और एक टुकड़ा आपका इंच का अदरक लिया है। तो इसमें मैंने प्याज का पेस्ट नहीं डाला है, मैंने प्याज को बारीक काटा है और टमाटर, अदरक और लहसुन का मैंने पेस्ट बनाया है, क्योंकि जब आप प्याज का पेस्ट बना कर देते हैं तो उसका टेस्ट अलग होता है और जब बारीक काट के आप उसे भूनते हैं और उसमें जो प्याज गलता है फिर उसका जो फ्लेवर आता है ना वो लाजवाब होता है। तो आप लोग एक बार इसे ज़रूर घर में ट्राई करें। ये बहुत ही मैंने पहले भी बनाया हुआ है, तो आज मैं आप लोगों के साथ इसका वीडियो शेयर कर रही हूँ। मैं अधिकतर घर में बनाती हूँ अलग-अलग तरीके के मटन। फिर उसके बाद मैंने उसके जो भी इसमें मसाला डालूंगी वो ले लूँगी। थोड़ी सी हल्दी लिया है मैंने, उसके बाद मैंने एक चम्मच गरम मसाला लिया है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया हुआ है, एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है और उसके बाद मैंने भुना हुआ जीरा का पाउडर लिया है, क्योंकि मैं घर में बना रही हूँ और इतना ज़्यादा मैं मसाला नहीं डाल रही। और अब हम लोग चलते हैं मटन बनाने के लिए। इसीलिए मैंने एक कढ़ाई ले लिया और मैं इसे मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ। और इसमें फिर खड़ा मसाला डाल दे, दालचीनी, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, जो भी आपके पास हो आप सारे खड़े मसाला इसमें डाल दे, जो भी आपके पास है अवेलेबल। उसके बाद मैंने बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डाल दिया है और अब मैं इसे थोड़ा प्याज को थोड़ी देर भून लूँगी। और उधर मैंने टमाटर, अदरक, लहसुन का पेस्ट भी तैयार करके रखा हुआ है। और मैं अब मैं प्याज को भूनती हूँ, क्योंकि प्याज थोड़ा सा इसमें पानी भी आता है प्याज में भूनते भूनते, तो जब तक ये थोड़ा हल्का सा ब्राउन ना हो जाए तब तक मैं इसे भूनूंगी।
और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और इस तरह की वीडियो देखें। और अब मैं इसमें टमाटर के पेस्ट डाल रही हूँ, जो मैंने अदरक लहसुन के साथ पीसा था, वो वाले पेस्ट को मैंने इसमें डाल दिया और सबको मैं साथ में चलाऊँगी और इसे अच्छे तरीके से भूनूँगी। और काफ़ी ये करने के बाद मैं इसमें सारे मसाला वसाला सब डाल के मैं एक ही साथ भून रही हूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता कि मैं अलग से सारे सारे मसाला तैयार करूँ, तो ये जल्दी में बन जाने वाला ये है। एक घंटे के अंदर आपका बन जाए, क्योंकि मटन को गलने में थोड़ा सा वक्त लगता है, इसलिए इसको एक घंटा डेढ़ घंटा लग जाता है। लेकिन अलग अलग सारे मसाला तैयार करना पॉसिबल नहीं होता, इसलिए मैं सारा कुछ एक ही में डाल के बना रही हूँ। तो एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा घर में, इजी रेसिपी है। फिर इसमें मैंने मटन डाल के उसे जो मैरिनेट किया था वो मिला के कुछ इस तरीके का हो जाएगा। इसके बाद मैं इसमें नमक डाल रही हूँ लास्ट में, स्वाद अनुसार आप भी इसमें लास्ट में नमक डाल दें। और उसके बाद आप इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे ढक के पकाएं। बीच बीच में आप इसे चलाते रहें, but medium to low flame पे आप इसे ढक के पकाएं, क्योंकि मटन को गलने में थोड़ा वक्त लगता है। और इसके बाद मैं इसे ढक के बना रही हूँ और बीच बीच में इसमें इसे चला भी रही हूँ। और इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया हुआ, ये मटन का अपना पानी है। अगर आपको थिक नहीं चाहिए तो आप थोड़े से पानी भी, गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। और बीच बीच में इसे चलाते रहें ताकि ये नीचे पकड़े ना, जले ना, इसलिए इसे चलाते रहे। और मुझे क्योंकि थिक ग्रेवी चाहिए था इसलिए मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया है। और अब मेरा मटन लगभग लगभग तैयार हो ही रहा है। सारा मटन मेरा तैयार हो चुका है, क्योंकि अभी मैंने इसे चेक किया था, ये अच्छे तरीके से गल भी चुका है। तो आप भी इसे चेक कर ले, क्योंकि आप इसे थोड़ा सा टाइम दे तो ये अच्छी तरीके, देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि मटन कितने अच्छी तरीके से ये गला है। काफ़ी गर्म है इसलिए मेरे हाथ से छूट जा रहा है। और आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरीके से पका है, ये पूरी तरीके से मैश हो रहा है। जब हाथ में मैं इसे ये कर रही हूँ, उंगलियों के बीच जब मैं इसे कर रही हूँ, कितनी अच्छी तरीके से मैश हो रहा है। तो अब ये लगभग हंड्रेड परसेंट ये पक चुका है और अब मैं इसे सर्व कर रही हूँ। मीन्स अब मैंने बनाया तो थोड़ा सा मैं चख रही हूँ कि कैसा बना है, तो मैं इसे चख के बताती हूँ आपको कि ये कैसा बना है। तो आप इसे देख सकते हैं, ये देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। और अब मैं आपको चख के बताती हूँ, ये सच में बहुत ही लाजवाब बना। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। और मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए पका कितनी अच्छे तरीके से है, एकदम सॉफ्ट, बहुत ही अच्छी तरीके से ये पका हुआ है। चलिए, थैंक यू.